मुसल स्ट्रेन के बारे में मुसल स्ट्रेन के दोरान देखने को मिलता है इसलिए डाइनेमिक नॉन कॉंटेक्ट स्पोर्ट जैसे की जंपिंग और रनिंग स्पोर्ट में कॉमनली देखने को मिलता है मुसल स्ट्रेन के ग्रेडिंग की, कि सीवेरीटी और गंभीरता के हिसाब से हम किस तरीके से मुसल स्ट्रेन को डिवाइड करते हैं टर्ट में बातते हैं ग्रेड़ 1 ग्रेड़ 2 और ग्रेड़ 3 ग्रेड़ 1 की इंजिरी होती है इसमें कुछ ही मसलन फाइबर्स देमेज होते हैं इसमें जो मसल की स्ट्रेन्थ Opening है टौसरी दिन महसूस होता है एक तैम करते हैं हम great esto Cupy तो जो great to key injury इसमें हमारे करीब 50% यानी कि लगबग आधे muscle fibers जो है वो damage हो जाते हैं इस condition में patient को Suzan रहती है is condition में जो दर्द है वो patient को तुरंद महसुस होता और ज्यादा महसुस होता है comparatively जो first grade में दर्द patient को रहता है इसमें सूजन भी देखने को मिलती है और हमारे जो मसल की स्टेंथ है उसमें भी थोड़ी कमी आती है इसी तरीके से भी और जो थर्ड ग्रेट का मसल टेयर होता है वो complete मसल टेयर होता है यानि कि लगबग सारे ही मसल फाइवर जो है वो damage हो जाते हैं इसके कारण पेशेंट को बहुत को ज़्यादा सीवियर दर्द होता है इस condition में सूजन भी रहती है और साथी साथ loss of function यानि कि जो मसल का काम है वो मसल पूरी तरीके से नहीं कर पाता फॉर एक्जामपल जैसे कि हमारे कॉड्री सेप्स मसल में यदि complete टेयर होता है तो हम घुटने को पूरी तरीके से सीधा नहीं कर पाएंगे इस condition में जो मसल की strength रहती है वो भी कम हो जाती है सो विए जो थर्ड ग्रेट का मसल स्ट्रेन होता है उसका treatment surgery के बाद फिजो तरीपी से किया जाता है सो विए अब बात करते हैं मसल स्ट्रेन के symptoms की सो विए जब मसल स्ट्रेन होता है और हम मसल को contract करते है यानि कि मसल के action को करते हैं या मसल को stretch करते हैं तो दर्द महसुस होता है पेशेंट को सूजन रह सकती है तेंडरनेस यानि कि छूने पर भी दर्द महसुस होता है discoloration यानि कि जिस area में injury हुई है वहां का जो रंग है उसमें बदलाव आ जाता है नील पड़ सकती है और साथ पेशेंट को stiffness और मसल में गमजोरी महसुस हो सकती है तो यह कुछ symptoms हैं जो कि मसल strain के case में हमें देखने को मिलते हैं विवर्स अब हम बात करते हैं मसल strain के treatment की तो मसल strain के case में आपको rest करना चाहिए उन activities से जिससे आपके muscle पर load आए या फिर आपका muscle stretch हो इसके अलावा muscle strain के तुरंत बाद आप icing करें करीब 15-20 मिनिट तक हर 2-3 घंटे में icing के लिए आप ice pack के इस्तमाल कर सकते हैं या फिर आप ice को towel या कपड़े में लपेट कर अपना जो area affected है वहाँ पर apply कर सकते हैं विवर्स सूजन को बढ़ने से रोकने के लिए आप compression bandage के इस्तमाल कर सकते हैं compression bandage को आप नीचे से ऊपर की और बादें ध्यान रखें compression bandage को आपको बहुत जादा tight नहीं बादना है इससे आपका जो blood circulation है उसमें रुकाबट आ सकती है विवर्स compression bandage बादने के बाद यदि आपका दर्द बढ़ता है compression bandage की नीचे इदि आपको सूजन दिखाई पड़ती है या फिर उस area में आपको numbness यानी की सुनपन मैसुस होता है तो तुरंट आप compression bandage को ढिला कर दें so viewers muscle strain के case में आपको injured area है उसको elevate करके रखना चाहिए heart level के उपर इससे क्या होता है gravity की मदद से भी हमारी जो सूजन है उसको कम करने में help मिलती है so viewers आज के साथ जैसे आपका दर्द कम होता है आप muscle को stretch करें इससे क्या होगा आपके muscle की flexibility बनी रहेगी और साथी साथ आगे injury होने के chances भी कम होंगे flexibility के अलावा strength जो है एक major component होता है muscle strain को treat करने के लिए इसलिए आपको strengthening exercises भी करनी चाहिए इससे आपके muscle में strength develop होगी और आगे re-injury के जो chances है वो कम हो जाएंगे so viewers आज की वीडियो में इतना ही यदि आप मेरे channel पर नए है तो channel को जरूर subscribe करें और साथी साथ bell icon दवाना ना भूलें ताकि आगे आने वाले videos की notification आपको मिलती रहे